Welcome दोस्तों टू न्यू video. दोस्तों आज एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाले हैं जो कि ब्लॉगर्स के लिए फायदेमंद है। आप फूड ब्लॉगर हो सकते हैं, ट्रैवल ब्लॉगर हो सकते हैं या फिर लाइफस्टाइल ब्लॉगर भी हो सकते हैं। ब्लॉगर्स को क्या चाहिए, हाथ में कैमरा को अच्छे से पकड़ने के लिए एक गोरिल्ला पॉड। दोस्तों जो अच्छा वाला गोरिल्ला पॉड है ना, वो आता है करीबन तीन चार हजार का, जो कि बजट से बाहर हो जाता है बहुत लोगों के लिए। और जो बजट में आता है that is this tripod, देख सकते हैं। सो ये फोल्ड भी हो जाता है, बट फिर भी हर जगह इसको लेके ट्रैवल पॉसिबल नहीं है। सो दोस्तों देख लेते हैं मेरे पास बजट में क्या आया है। तो सबसे पहले यह है tripod, kind of gorilla pod भी आप लोग बोल सकते हैं। सो साथ ही साथ में ये है उसका बॉल हेड, यहाँ पे एक मोबाइल के लिए माउंट भी दिया गया है एंड यहाँ पे एक आपका जो Action Cam है उसके लिए भी यहाँ पे एक उसका माउंट बोल सकते हैं या फिर एडेप्टर बोल सकते हैं, वो भी दिया गया है। सो Action camera मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ तो इसको साइड में रख देता हूँ। सो मेन है ये दोनों चीज़। सो इसको मैं यहाँ पे फिक्स कर सकता हूँ। सो इसको मैं यहाँ पे फिक्स कर देता हूँ। सो दोस्तों देख सकते हैं ये हो गया मेरा ट्राइपॉड बोल सकते हैं, Mini Tripod. अगर आप कहीं पे घूमने जाते हैं तो हर टाइम पे कुछ लार्ज लेके जाना पॉसिबल नहीं रहता है, तो ये लेके जाके ऐसे कोई भी जगह पे रख दीजिए, अपना काम करता रहेगा। या फिर आप इसको ऐसे थोड़ा सा बेंड कीजिए। बाय the way ये है फ्लेक्सिबल, सो इसको एज आ आप आपका जो व्लॉगिंग कैमरा है उसमें भी सेट कर सकते हैं, इसको ऐसा गोरिल्ला पॉड यूज कर सकते हैं। दोस्तों मेरा जो ZV-1 है वो कैमरा इसमें सेट करके देख लेते हैं। सो जो ZV-1 camera है उसको इसमें सेट कर लूँगा मैं। सो दोस्तों देख सकते हैं अभी इसको मैं as a vlogging camera use कर रहा हूँ। सो ये कितना साइड का जो पोर्शन है, कितना पोर्शन ये कवर कर रहा है आप लोग देख सकते हैं। मेरे बैकग्राउंड में मतलब बहुत सारे एरिया कवर कर रहा है। बाय the way ZV-1 के साथ में इसका एक ट्राइपॉड भी आता है, लेकिन वो हाथ में यहीं पे रुक जाएगा दोस्तों, यहीं पे पकड़ूंगा तो यहीं पे रुक जाएगा, वो इतना ऐसा एक्सटेंडेड नहीं रहेगा। तो इसमें जो व्यू ज़्यादा आ रहा है, जो बैकग्राउंड ज़्यादा आ रहा है, जो वाइड एंगल जैसा, ये तो वाइड एंगल है नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत जो ज़्यादा बैकग्राउंड में कवर होता है वो इसमें नहीं होता है। सो ये लेना ज़रूरी था। एंड बाय the way ये तीन किलो तक वेट ले सकता है। सो आपके पास थोड़ा सा भारी अगर DSLR या फिर मिररलेस हो तो उसका वेट भी ये आराम से ले लेगा। दोस्तों अभी जो मैं आपको डेमो दिखाया ना सोनी ZV-1 से, एक्चुअली ये 4K में रिकॉर्ड हुआ है एंड ZV-1 में 4K में क्रॉप हो जाता है। सो एक्चुअल आपको मालूम नहीं चला उस वीडियो में। सो क्या करते हैं, पहले सोनी के साथ जो ट्राइपॉड दिया गया है कंपनी की तरफ से उससे ट्राई करके देख लेते हैं कितना एरिया आ रहा है। उसके बाद ये जो गोरिल्ला पॉड है इसे ट्राई करके देख लेते हैं। सो, अभी मैं ऑन कर रहा हूँ अपना जो सोनी वाला कैमरा है, सोनी ZV-1। Okay, record चालू किया। सो, देख रहे हैं कितना हिस्सा कवर हो रहा है, आ, देख सकते हैं। सो, अगर मैं उस कॉर्नर तक जा रहा हूँ तो मेरे बैकग्राउंड में मतलब ज़्यादा एरिया कवर नहीं हो रहा है। कवर तो हो रहा है बट not sufficient. अगर सामने में ऐसे बात करूँ ना तो ज़्यादा एरिया मतलब नहीं दिखेगा, मैं ही ज़्यादा दिखूंगा। सो, क्या है अभी इसको यूज़ करेंगे। सो, एक काम करता हूँ, स्टॉप कर देता हूँ एंड अभी एक काम करता हूँ, इसको ओपन कर लेता हूँ। सो, दोस्तों देखिए अभी जो एरिया है कितना ज़्यादा एरिया कवर हो रहा है। मेरे ख्याल से इससे तो जितना हो रहा था उससे ज़्यादा ही हो रहा है। एक काम करता हूँ और थोड़ा आगे लेके ऐसा बेंड कर लेता हूँ तो फिर और ज़्यादा एरिया कवर हो पाएगा। सो, देख सकते हैं अभी कितना ज़्यादा एरिया कवर हो रहा है। सो, पहले का कंपैरिजन में मतलब ऑब्वियस सी बात है, कैमरा को थोड़ा इस तरफ लाता हूँ। सो, देख सकते हैं अभी थोड़ा सा ये ज़्यादा दूर जा रहा है, ज़्यादा एरिया भी कवर हो रहा है। फिलहाल मैं थोड़ा डार्क डार्क दिख रहा हूँ because of soft box, मैं अपोजिट साइड से पकड़ा है, दैट्स वाई. साइड से आपको उतना मालूम नहीं चल रहा था, लेकिन सामने से देखिए मैं कितना हूँ एंड साइड में भी बहुत सारा एरिया कवर हो रहा है। नॉर्मल जो है ना, नॉर्मल मतलब इससे उतना कवर नहीं हो रहा था, इससे थोड़ा ज़्यादा कवर हो रहा है। अभी बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी के। दोस्तों ई कॉमर्स साइट में ड्यूरेबल प्लास्टिक लिखा हुआ था। दोस्तों इसका जो आउटर है ना, थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ। सो, इसका जो आउटर पोर्शन है ये थोड़ा रबड़ी फिनिश यहाँ पे दिया गया है। एंड अंदर का प्लास्टिक का अगर बात करूँ दोस्तों, मतलब ऐसे तो प्लास्टिक फील ही नहीं होता है, रबर रबर फील होता है, बट जो भी है ड्यूरेबल तो ज़रूर है बिकॉज मतलब हाथ में कुछ प्रीमियम तरीके का फील होगा आपको। सो, ये जो ट्राइपॉड है इसको तो मतलब ऑलरेडी बोल ही चुका हूँ, ये फ्लेक्सिबल है, बट फ्लेक्सिबल होने के साथ साथ बहुत सारे ट्राइपॉड है, मतलब ट्राइपॉड बोल रहा हूँ सॉरी, बहुत सारे गोरिल्ला पॉड ऐसे हैं जो कि फ्लेक्सिबल तो होते हैं बट उनका बिल्ड क्वालिटी उतना अच्छा नहीं देखने को मिलता है दोस्तों। But here build quality is at premium level.
दोस्तों एक फैसिलिटी ये है, इसमें आप आपका कैमरा या फिर स्मार्टफोन या फिर आपका जो एक्शन कैमरा है वो भी इसमें फिट कर सकते हैं। कैमरा की बात करूँ तो मैं अभी शूट कर रहा हूँ मिररलेस से, सो मिररलेस या DSLR आराम से इसके ऊपर आ जाएगा, तीन केजी तक लोड ये ले ही सकता है। साथ ही साथ जो मतलब व्लॉगिंग कैमराज है वो तो और हल्के हैं, वो भी आ जाएंगे। बाय the way mobile के लिए यहाँ पे एक मोबाइल का माउंट भी दिया गया है। सो मोबाइल का जो माउंट है वो भी दिया गया है यहाँ पे, थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ मैं। सो, दोस्तों देख सकते हैं इसको मैं as a mobile gorilla pod या फिर मोबाइल ट्राइपॉड के हिसाब से भी काम में ले सकता हूँ, वो भी हो जाएगा। एंड साथ ही साथ एक्शन कैमरा के लिए ये जो इसका माउंट जैसा दिया गया है, सो Action camera आपका गोप्रो या फिर एस जे कैम रहेगा तो वो भी इसके ऊपर फिट हो जाएगा। सो, सब कुछ इसके ऊपर आ जाता है, बहुत ही मतलब एक अच्छा चीज़ है। दोस्तों इसका एक फैसिलिटी ये है कि ये काइंड ऑफ कॉम्पैक्ट टाइप का है, तो ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, एकदम छोटा मैं नहीं कह सकता, बट कॉम्पैक्ट टाइप बोल सकता हूँ, क्योंकि हम लोग जब भी ट्रैवल करते हैं ना तो बैग में ऑलरेडी सामान भरा पड़ा रहता है, इलेक्ट्रॉनिक्स रहता है, बैग में कपड़े वगैरह रहता है, एंड ज़्यादा चीज़ लेके जाना मतलब तभी पॉसिबल नहीं होता है। एक मतलब एक ट्राइपॉड लेके जाना या फिर एक अच्छा खासा गोरिल्ला पॉड जो तीन चार हज़ार का आता है, बड़ा बड़ा गोरिल्ला पॉड, वो भी पॉसिबल नहीं होता है। तो उसके कंपैरिजन में this is a compact one. And आपका अगर बैग में रहेगा, बैग में कॉर्नर में इसको ऐसे थोड़ा सा ऐसे बेंड कर दीजिए। सो इसको अगर बेंड भी कर देंगे ना तो ये देखिए इतना लंबा आ रहा था तो उतना लंबा भी नहीं है अभी। सो इसको बेंड करके भी आप आराम से लेके जर्नी कर सकते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। दोस्तों एक चीज़ तो मैं बताना भूल ही गया, ये जो ट्राइपॉड है ये बहुत ही लाइट वेट है। इस ट्राइपॉड का टोटल वेट है 220 ग्राम। दोस्तों आप लोग जब भी ऐसे कैमरा को पकड़ते हो एंड कैमरा का भी वेट रहता है एंड साथ में अगर ट्राइपॉड का भी वेट बढ़ गया तो दोस्तों दिक्कत होता है बार बार ऐसे कैमरा को मतलब ब्लॉगिंग स्टाइल में पकड़ने में दोस्तों हाथ में मतलब यहाँ पे पेन होता है बहुत ज़्यादा अगर आप रेगुलर बेसिस में व्लॉगिंग करते हो तो। दोस्तों आप लोग जो DSLR या फिर मिररलेस यूज़ करते हैं उससे व्लॉगिंग करते हैं तो उसका वेट आप तो कम नहीं कर पाओगे मेरे ख्याल से, या तो आपको मतलब कोई भी छोटा कैमरा में शिफ्ट होना पड़ेगा या फिर जो ट्राइपॉड है उसका वेट आप कम कर सकते हो। So this is the way.
ये 220 ग्राम का है। सो मेरे ख्याल से डेली ब्लॉगिंग में मतलब हाथ में ज़्यादा तकलीफ आना नहीं चाहिए। कैमरा के साथ में अगर इसका वेट मतलब प्लस करेंगे तो भी बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं आएगा। एंड बाय the way एक ट्राइपॉड से लाइट वेट तो है ही, एंड साथ ही साथ जो अच्छा वाला गोरिल्ला पॉड आता है उससे भी लाइट वेट है। दोस्तों Yantralay का ये गोरिल्ला ट्राइपॉड का best buy Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहे तो वो Best buy Link पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं।